गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे Pleural Effusion में पिगटेल कैथेटर डालना। सो, हमारे पास ये पिगटेल कैथेटर है जिसका कि साइज़ 16 फ्रेंच है। अब इसको खोलते हैं। आप इसमें देख रहे देख रहे हैं कि ये हमारे पास ये ये पिगटेल कैथेटर है, ये ट्रोकार है और ये आईसीडी बैग से कनेक्ट करने के लिए कनेक्टर है। ये इसको हम पिगटेल क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका टिप मुड़ा हुआ होता है सुअर की पूंछ की तरह, इसलिए हम इसको पिगटेल कहते हैं। आप देख रहे होंगे इसके ऊपर प्लास्टिक एक ट्यूब है जो कि इसको सीधा करने में हेल्प करता है। इसको हम सीधा कर लेंगे और ये ट्रोकार है, ये आप ट्रोकार देख सकते हैं, इसमें भी एक ढका हुआ होता है। इसको हम निकाल लेते हैं और इसको हम इसके अंदर डालते हैं। इसको हम यहाँ से लॉक कर सकते हैं, यहाँ से हम लोग। अब आप देख रहे होंगे, इसको हम निकाल देते हैं। आप देख रहे होंगे कि इसके टिप पर एक शार्प नुकीला टिप है इसकी ये, तो यही टिप Pleural Effusion में पियर्स करती है और कैथेटर अंदर जाता है। इसको हम डालते हैं, जैसे ही प्लूरल कैविटी के अंदर जाता है इसको हम यहाँ से लॉक खोलकर इसका हम थोड़ा सा विड्रॉ कर लेते हैं, फिर अंदर जाते हैं। आप देख रहे होंगे कि ट्रोकार निकालते ही ये कॉइल कर जा रहा है इसका टिप। तो इस कॉइल की वजह से ये चेस्ट वॉल पे अंदर से फिक्स हो जाती है, तो ये निकलेगी नहीं है। इसका यही फ़ायदा है कि इसमें सूचरिंग की ज़रूरत नहीं होती है। ये टिप ही चेस्ट वॉल के अगेंस्ट फिक्स हो जाती है, जिससे कि ये नहीं निकलती है। चलिए अब हम पेशेंट के पास चलते हैं, इसको डालना सीखते हैं। हम पहले अल्ट्रासाउंड से देख लेंगे। आप देख सकते हैं कि इसमें ये loculated pleural effusion है। इस साइड को हम मार्क कर लेंगे। उसके बाद में अच्छे से क्लीन करके लोकल देंगे। लोकल वाइड स्प्रेड नहीं देते हैं क्योंकि हमें छोटा सा इंसिजन लगाना होता है। हम स्किन, सबकुटेनियस टिश्यू और प्लूरा में देते हैं और विड्रॉ करके देखते रहते हैं। आप देख सकते हैं फ्री एयर आ रही है क्योंकि ये पेशेंट loculated hydropneumothorax का पेशेंट है। फिर हम लगभग 30 सेकंड्स वेट करते हैं। उस 30 सेकंड्स में हम लोग पिगटेल जो कैथेटर डालना है उसको देख लेते हैं। आप देख सकते हैं ये 16 साइज़ का पिगटेल कैथेटर है।
ये पिगटेल कैथीटर है, इसके आप टिप देख सकते हैं मुड़ी हुई है। इसमें एक ट्यूब है जिससे हम पिगटेल सीधा कर लेते हैं। ये ट्रोकार है, इसमें शार्प टिप होती है, इसको हम अंदर डाल के इसमें फिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसकी नीडल टिप है, काफ़ी शार्प होती है, तो इससे केयरफुल रहना है, चोट ना लग जाए। अब लगभग 20 सेकंड 30 सेकंड हो चुके हैं। अब हम पेशेंट को प्रिक करके देखेंगे और पूछेंगे कि पेशेंट पेन सेंसेशन तो नहीं है। अब हम इंसीजन लेंगे। इंसीजन बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, थ्री टू फाइव एम एम का होता है, क्योंकि इसमें सिक्सटीन फ्रेंच पिगटेल डालना है तो बहुत बड़े इंसीजन की ज़रूरत नहीं होती है। सबकुटेनियस टिश्यू मसल्स को डिसेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पिगटेल की टिप काफ़ी शार्प होती है। आप देख सकते हैं, इसको अच्छे से पुश करना है और पिगटेल की टिप ही प्लूरा पंक्चर करके अंदर जाती है। जैसे ही गिव वे की फीलिंग आती है उसी समय हमें लॉक खोल लेना है और थोड़ा सा विड्रॉ करना है, थोड़ा और पुश करना है, थोड़ा और विड्रॉ करना है। इसी तरह से जो आगे का टिप है, जो पिक के टेल के जैसा होता है, वो मुड़ जाएगा और चेस्ट वॉल से अप्रोक्स कर लेगा। जैसे मैंने बताया था, इसमें सूचर की ज़रूरत नहीं है। अब पिगटेल को वाटर सील बैग से कनेक्ट करना है। इसके लिए एक कनेक्टर आता है, वो पिगटेल कैथीटर के किट के साथ ही आता है। अब ये कनेक्ट कर दिया है। अब हम पिगटेल को जेंटली अंदर पुश करके थोड़ा सा बाहर खींचेंगे और देखेंगे चेस्ट वॉल से अप्रोक्सीमेट हो गई है नहीं हो गई है। उसके बाद में थोड़ा सा अंदर करके छोड़ देंगे। अब आईसीडी बैग में देख सकते हैं कि एयर बबल आ रहे हैं, क्योंकि पेशेंट को ब्रोंकोप्लूरल फिस्टुला है, इसलिए बबल्स आ रहे हैं। अब एक सिंपल गॉज में बीटाडिन लेके इसकी ड्रेसिंग कर देंगे और छोटे डायनाप्लास्ट पीसेस से अच्छे से ड्रेसिंग कर देंगे। आप देख सकते हैं कि डायनाप्लास्ट के छोटे पीसेस लिए हैं, जिससे हम ऊपर से नीचे और फिर दूसरा डायनाप्लास्ट नीचे से ऊपर आपस में फिक्स कर देंगे। वैसे पिगटेल की जो टेल होती है वो चेस्ट वॉल के अप्रोक्सीमेट हो जाती है, जिससे कि निकलती नहीं है, इसलिए बहुत ज़्यादा ड्रेसिंग करने की इसमें ज़रूरत नहीं होती है। ना ही सूचर लगाने की ज़रूरत होती है, ना ड्रेसिंग करने की ज़रूरत होती है। इस तरह से हमारा प्रोसीजर कंप्लीट हो जाता है।
आप देख सकते हैं दोनों को मैं चिपका दूंगा जिससे कि पिगटेल नहीं निकलेगी। तो थैंक यू फ्रेंड्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू. फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।